अब अंतिम समय में स्टूडेंट को क्या करना चाहिए क्या पढ़ना चाहिए इस वीडियो में आप आज आपको 100% वाले MCQ बैंक देखे जाओंगा कम चे कम यहां से 50-55 सवाल आएंगे ठीक है इंटरेंचिक जाम में उसके बाद से आपको आज एक बार सीट्टों का ब्योरा बता दूँगा कि आखिर कितने अप्लिकेंट आ रहे हैं लखनो उनिवर्चिटी में पेपर देने और आपकी जो एक्जाम टाइम है वो क्या है ठीक है और कितने सेंटर पर आपके एक्जाम होंगी ठीक है तो बच्चों ध्यान से इस वीडियो को देखे अगर आपके पास से टाइम नहीं है इस वीडियो को देखने के लिए तो आप एक काम करिएगा आपको पढ़ने के लिए MCQ बैंक चाहिए ही ठीक है लखनो इन्वर्चिटी में सेलेक्शन लेने के लिए हमारे जो MCQ बैंक होते हैं वो आपके लिए काफी होंगे लगों 50 से 55 सवाल यह पूरे MCQ बैंक और E-notes कबर करेंगे अगर आपको यह सारे E-notes चाहिए ठीक है जितने भी MCQ बैंक चाहिए तो आपको क्या करना है हमारे वाट्चप नंबर 8400 84001 12296 पर आपको हमको वाट्चप करना है वाट्चप में क्या लिखना है नेम आपका जो भी नाम हो लिख देना है विकॉम इंट्रेंश ठीक है तुरंत लिखेंगे एक सेकंड के अंदर आपको यह सारे E-notes के लिंक मिल जाएंगे और आपको अपनी पढ़ाई कर देनी ह है शुरू बच्चो अगर यहां से पढ़ाई कर ले तो यह पिछले साल का कोश्चन पूछा गया था बच्चो लगवा 25 से 30 कोश्चन बच्चो ने बताया ताब वो मैंने अपडेट किया है और यहां पे most important पेपर है बच्चो 100% selection दिला देगा अगर commerce वाला बच्चा है अ आपको computer के सारे mcq bank मिल जाएंगे mental ability के paper कैसे आते हैं किस तरीके साथ है उसका आपको concept idea मिल जाएगा economics के e-notes मिल जाएंगे management के e-notes मिल जाएंगे plus 500 mcq bank extra मिल जाएंगे तो इसके लिए आपको कोई भी चार्ज नहीं देना आपको क्या करना इसके लिए एक छोटा सा workshop आपको क्या करना है नेम लिखना है और लिखना है become interest तुरंत लिखेंगे एक सेकेंड के अंदर आपको यह सारे study material मिल जाएंगे बिलकुल फ्री में जान लीजिए कि आपका exam date क्या है चार तारीक को आपका exam है become honors वालों का जो exam हो साले 11 बज़े से 1 बज़े तक होगा ठीक ह और वही जो become NEP become NEP जिसके में लिखा होगा उसने चार से लेके सारे 5 आप exam center जाने से पहले आप अपने admit card को चेक कर लिजेगा admit card के साथ ध्यान रखिए का आपको एक photo लेके आना है उसके बाद से आधार card लेके आना है आपको ठीक है यह बाते सब ही चीजे mention है और जिनका quota verification होगा NCCD पे इन सब के quota verification के लिए आपको certificate लेके आना है बच्चो लखनो उनिवर्सिटी में total लगबग लगबग बीकॉम में की बात करूँ तो regular में बीकॉम के 480 सीटे है चार सेक्षन चलता है यहां की बात करूँ बच्चो तो total 240 सीटे है ठीक है तो यहां के अगर calculate कर रेगुलर के लिए अलग एक्जाम कर रही है तो total 900 सीटों पे बच्चो अगर बात करूँ ओनर्स में लगबग कम से कम सारे 3000 बच्चे परिच्चा देंगे 1803 सीटों के लिए लगबग 3500 बच्चे ओनर्स के लिए परिच्चा देंगे वहीं बीकॉम में regular के लिए बीकॉम N लेना है चाए बीकॉम हो या बीकॉम ओनर्स हो आप हमारे अगर ये इकंटेंट पलते हैं तो आपका 100% सेलेक्शन लखनो उनिवर्सिटी में हो जाएगा तो ध्यान रखिएगा आप ये कॉन्टेक्ट करना ना भूलेगा हमारे वाट्चाप नमबर 8400122296 पे वीडियो के नीचे आके बताएगा बच्चो बस सेलेक्शन के लिए आपको बस इतना ही पढ़ना है और इस लिंक को अपने दोस्तों से कहिएगा कि वो भी सेयर करें आप भी सेयर करेंगे तो हर बच्चे का एडमिशन लखनो उनिवर्सिटी में हो सकता है ठीक है क्योंकि 900 सेटों के लिए बच्चो थोड़ा सा वी अगर 55 कोशन भी सही हो जाएगा तो बच्चे का एडमिशन हो जाएगा तो आज चलिए सबी लोग मिलके मदद करिए ठीक है इस लिंक को जितना हो पाए बच्चो उतना सेयर करेंगे उतने बच्चों का सेलेक्शन होगा ठीक है भ